अपने ऐप्स में जाएंगे तो अगर आप देखेंगे ध्यान से तो AA मिरर यहाँ पे हमारा जो ऐप का आइकन था वो आ चुका है। यहाँ पे आप देखिए जो मेरे फोन में मैं करूंगा वही वहां पे होगा। मैं यहाँ पे इसको इस तरह से करता हूं, यहाँ पे मैं स्क्रॉल करता हूं, YouTube पे क्लिक करेंगे। YouTube पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे PRG VLOGS। यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल को लेके, तो ट्रैक्शन कंट्रोल वाली वीडियो को ऑन करते हैं। जैसे ही मैं अपने फोन को ऐसे करूंगा, देखो क्वालिटी देखो यार। एक चीज फिर से बोलूंगा, वीडियो बनाने में सच में बहुत मेहनत लगती है, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब करके जाइए। हेलो गाइज, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं PRG VLOG। तो यार बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि यार अब कैसे शेयर करें अपनी मोबाइल स्क्रीन को अपने कार इंफोटेनमेंट की स्क्रीन से। तो यार देखो कुछ भी नहीं है, छोटे से स्टेप्स होते हैं, उसको फॉलो करोगे तो इजीली आप अपनी मोबाइल स्क्रीन को अपने infotainment system की स्क्रीन से शेयर कर पाओगे। मैंने एक वीडियो बनाई थी कि YouTube in your car, अब YouTube आप अपनी Car में कैसे चलाएं, इसके ऊपर मैंने पूरा ट्यूटोरियल बनाया था। अब होता है क्या यार, लोग ना देखते हैं नहीं पूरी वीडियो को, स्किप करके चले जाते हैं, फिर बोलते हैं यार हमारे में तो चल नहीं रहा है, ये नहीं हो रहा है। तो यार स्किप मत करो, काफी सारे पॉइंट्स होते हैं, काफी सारी इंफॉर्मेशन होती है, वो छूट जाती है, जिसकी वजह से वो हो सकता है कि आपने कुछ उसमें सेटिंग्स में ना कराओ, कोई परमिशन नहीं दियो, जिसकी वजह से वो YouTube आपकी Car में नहीं चला है। अब इस वीडियो को आप पूरा देखिए, मैं हंड्रेड परसेंट बोलता हूं कि आप अपनी मोबाइल स्क्रीन को शेयर कर पाएंगे अपनी Car Screen के साथ या infotainment system के साथ। तो वीडियो में बने रहे, वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो करते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन को कनेक्ट अपने infotainment system की स्क्रीन से। तो देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक डेटा केबल लेनी है, अपने फोन के साथ उसको कनेक्ट करना है। यहाँ पे मैंने अपने फोन के साथ इसको कनेक्ट कर लिया और यहाँ पे भी मैं इसको अपने यहाँ पे यूएसबी पोर्ट में इसको लगा दूंगा। जैसे ही मैं इसको यहाँ पे लगाऊंगा तो आप अगर देखेंगे यहाँ पे कि मुझे यहाँ पे आ गया फाइल ट्रांसफर Android Auto, इस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पे आप सिंबल भी देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास सिंबल आ गया कि Android Auto का मेरे पास यहाँ पे सिंबल आ गया है। अब देखो मैं Android Auto यहाँ पे खोलूंगा, ये मेरा Android Auto यहाँ पे ओपन हो गया है। ये यहाँ पे अगर मैं इसको प्रेस करूंगा तो मेरी एप्स आ जाएंगी सारी, जो भी मेरे Android Auto के अंदर एप्स हैं। यहां से मैंने इसको प्रेस किया और ये मेरी सारी एप्स आ गई, जो भी मेरे आ, क्या कहते हैं infotainment system के अंदर एप्स हैं सारी। तो देखो अभी यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि जो ऐप मुझे चाहिए, यानी कि जो डबल ए मिरर होती है जिसकी वजह से मैं अपनी Car Screen को कनेक्ट कर सकता हूं अपने Phone Screen के साथ, तो वो इसमें नहीं है। तो क्या करना होगा आपको, देखो अगर Phone Screen के पास चलते हैं हम ध्यान से, तो यहाँ पे हमारा एक दिख रहा होगा double A store, double A store पे क्लिक करेंगे। अब डबल AA store पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरह का इंटरफेरेंस ओपन हो जाएगा। ये वही ऐप है जिसके थ्रू आप car tube चला सकते हो। यहां से आप अपने car tube को इंस्टॉल कर लोगे तो car tube चल जाएगा। अभी मैं car tube मैंने आ, क्या कहते हैं हटा रखा है अपने फोन में से, क्योंकि मेरे फोन में डेटा पूरा फुल है, इस वजह से मैंने car tube को हटा रखा है। अब यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे और नीचे की तरफ आके यहाँ पे आपको दो ऐप मिलेंगी, AA मिरर और A A mirror plus. A A mirror plus पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ये इंस्टॉल बोलेगा, इस ऐप को इंस्टॉल कर लो। ऑलरेडी मैंने इस ऐप को इंस्टॉल कर रखा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे मुझे डबल ए मिरर की एक ऐप दिखा रखा होगा, अगर आप आइकन देखेंगे तो।
तो यहाँ पे मेरे पास है, लेकिन मेरी कार स्क्रीन में तो ये नहीं आ रहा है। अब यही लोगों के साथ होता है कि ये नहीं आ रहा है। देखो नहीं आ रहा ना, हम आप अगर अपनी स्क्रीन की तरफ देखें तो ये जो डबल ए मिरर है और यहाँ पे हम देखेंगे कि नहीं आ रहा है। तो देखो क्या करना होगा आपको, सबसे पहले आपको जाना होगा अपने क्या कहते हैं प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर के अंदर जाके आपको क्या सर्च करना होगा यहाँ पे, Android Auto. तो Android Auto में आ गए, Android Auto को ओपन करेंगे। यहाँ पे ये दिखाएगा अनइंस्टॉल, तो इसको यहाँ पे आप क्या करना, अनइंस्टॉल कर देना। यहाँ पे मैंने इसको अनइंस्टॉल कर दिया है, यहाँ पे अनइंस्टॉल कर दिया है। अब मैं यहाँ से अपनी डेटा केबल को भी निकाल देता हूं, यहां से भी अपनी डेटा केबल को निकाल देता हूं और यहां पे इसको लगाता हूं। देखो यहां पे मैं पहले अपने फोन में लगाता हूं, ये मैंने फोन में लगा दिया। अब मैं अपने यहाँ पे यूएसबी पोर्ट में इसको लगा देता हूं। तो ये यहाँ पे लग गई। लगने के बाद यहाँ पे फिर से आ जाएगा। अब देखो ये बोलेगा अपडेट करने के लिए, इसको अपडेट कर दो। अपडेट पे क्लिक हो रहा है, ये थोड़ा टाइम लेगा इंस्टॉल होने में क्योंकि हमने उसको अनइंस्टॉल कर दिया था। तो ये यहाँ पे दिखा रहा है कि इंस्टॉल हो गया है। अब आपको क्या करना है, व्यू पे क्लिक करना है और ये इस तरह से ओपन हो गया है। ये नेक्स्ट बोल रहा है, नेक्स्ट कर दीजिए, फिर से नेक्स्ट बोल रहा है, नेक्स्ट कर दीजिए। अब ये क्या दिखा रहा है, कंटिन्यू। अब यहां पे स्क्रीन की तरफ अगर मैं लेके चलूंगा आपको तो बोलता है वेलकम टू Android Auto, यहां पे ओके कर देंगे। हमने यहां पे इसे ओके कर दिया, ठीक है, कोई भी इशू नहीं आया हमें यहाँ पे, हमारा Android Auto स्टार्ट हो गया। यहां पे क्लिक करेंगे एक बार अपने ऐप्स में जाएंगे तो अगर आप देखेंगे ध्यान से तो AA मिरर यहाँ पे हमारा जो ऐप का आइकन था वो आ चुका है। पहले नहीं आ रहा था, अब आ चुका है। देखो करना क्या है, आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है और Android Auto को अनइंस्टॉल करके फोन के साथ कार को कनेक्ट कर लेना, फिर उसको अनइंस्टॉल करना, फिर वहीं पे उसको अपडेट करना। अब यहां पे इसको क्लिक करेंगे एक बार तो देखो जैसे ही मैंने क्लिक किया तो इसने कुछ परमिशन मांगी है मेरे से यहाँ पे स्टार्ट रिकॉर्डिंग और कास्टिंग और डबल ए मिरर प्लस, तो यहाँ पे मुझे इसे स्टार्ट नाउ कर देना है। अब जैसे ही मैंने इसको स्टार्ट नाउ करा है तो अगर आप ध्यान से देखेंगे मेरी फोन की स्क्रीन है और ये infotainment system की स्क्रीन है। तो यहां पे आप देखिए जो मेरे फोन में मैं करूंगा वही वहां पे होगा। मैं यहां पे इसको इस तरह से करता हूं, यहां पे मैं स्क्रॉल करता हूं तो देखो सारी चीज जो है वहां पे कनेक्ट हो चुकी है। मतलब इस टाइम पे मेरा फोन बिल्कुल जो भी मैं अपने फोन के अंदर करूंगा वो सारी चीज मुझे यहाँ पे मेरे infotainment system के ऊपर दिखाई देगी। तो चलो सबसे पहले करते हैं कि यार YouTube कैसे चलाएं इसके अंदर। देखो अब उस वाली ऐप से आपका YouTube नहीं चला तो इस तरीके से भी आप YouTube को चला सकते हैं। YouTube पे क्लिक करेंगे, YouTube पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम सर्च करेंगे PRG VLOG, क्योंकि यार मेरा चैनल है तो इसलिए मैं इसकी वीडियो चलाऊंगा जिसकी वजह से कोई भी कॉपी वीडियो होगी। जैसे ये रियल टाइम माइलेज वाली है, ये YouTube in your car, अगर आप देखेंगे YouTube चलाएं अपनी कार में तो बहुत ही इजी है यार। देखो कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी भी किसी भी चीज को आप चला सकते हो। मैं अदर वीडियो क्यों नहीं चला रहा हूं, ऑब्वियसली बात है यार कॉपीराइट का पंगा रहता है, इसलिए मैं अपनी वीडियो चला रहा हूं। जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूं यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल को लेके, तो ट्रैक्शन कंट्रोल वाली वीडियो को ऑन करते हैं। जैसे ही मैं अपने फोन को ऐसे करूंगा देखो क्वालिटी देखो यार एक बार कितनी अच्छी क्वालिटी आ रही है आपकी infotainment system में, बहुत ही अच्छी क्वालिटी आ रही है। यहीं पे अगर बात करी जाए साउंड की, तो साउंड तो यार ऑब्वियसली
हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल, मैं बैठा हूँ अपनी Brezza 2022 के अंदर। तो जो आज की वीडियो का टॉपिक है बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, यूजफुल है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब
तो बहुत इजी है, किसी भी तरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही मैं अपने फोन को जैसे यूज करूंगा वैसे ही मेरे infotainment system में भी वही सब होगा।
बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है।
अब देखो जैसे मैंने यहाँ पे ये किया, स्क्रॉल किया, किसी भी ऐप को मैं खोलूंगा वो खुल जाएगी। अब बहुत सारे लोग ना आपके साथ एक इसमें चीटिंग करते हैं कि यार नेटफ्लिक्स चल जाता है, हॉटस्टार चल जाता है, अमेजॉन प्राइम चल जाता है, तो नेटफ्लिक्स चला के देखते हैं एक बार कि नेटफ्लिक्स की वीडियो चलती है नहीं चलती है। तो नेटफ्लिक्स यहाँ पे अपने आप ऑन कर दिया है। एक बार मैं यहाँ पे अपना अकाउंट ओपन कर देता हूँ, यहाँ पे मैंने अपना ओपन कर दिया है और यहाँ पे मैं यहाँ पे किसी को भी चला के देता हूँ, जैसे यह वाला मैंने यहाँ पे चला दिया है।
डिपार्टमेंट ऑफिसर चैपमैन बोल रहा हूँ।
तो अगर आप ध्यान से देखेंगे कि फोन की स्क्रीन में तो नेटफ्लिक्स चल रहा है, ऑब्वियस सी बात है क्योंकि मैंने उसका मेंबरशिप ले रखी है, लेकिन अगर हम यहाँ पे देखेंगे अपने infotainment system के ऊपर तो यहाँ पे वो नहीं चल रहा है, क्योंकि यार ऑब्वियस सी बात है नेटफ्लिक्स सिक्योर करता है कि किसी भी तरह की रिकॉर्डिंग और mirroring मेरी ऐप की ना हो अदर किसी भी स्क्रीन के ऊपर। तो नेटफ्लिक्स आप बिल्कुल भी इस तरीके से नहीं चला सकते हो। Same with Amazon Prime, same with Hotstar. किसी भी तरह का ओटीटी प्लेटफॉर्म जो होता है वो आपकी वीडियोस में नहीं चलेगी। आपकी जो भी सेव वीडियो होगी वो चल जाएगी इसके अंदर, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आपके गैलरी में कोई सेव वीडियो होगी वो बिल्कुल चलेगी। जैसे अगर मैं गैलरी को ओपन करता हूँ, यहाँ से गैलरी को ओपन किया, यहाँ पे मैं अपने यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये गैलरी मेरी ओपन हो गई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गैलरी ओपन हो जाएगी। तो किसी भी तरह की वीडियो आप चला सकते हैं जो आपके फोन के अंदर सेव है। YouTube आप चला सकते हैं, बहुत ईजिली चला सकते हैं। किसी भी तरह से आप देखो कुछ भी जो मैं करूंगा सब इसके अंदर होगा। तो यार देखो लोग जो बोलते हैं ना कि कनेक्ट नहीं हो रहा है क्योंकि यार स्टेप को फॉलो नहीं करते, तो स्टेप आप फॉलो करो तो 100% आपका चलेगा। तो चलो यहां से इसको मैं बैक करता हूं। तो ये थी मेरी तरफ से एक क्विक वीडियो कि अपनी Mobile screen को अपने Car के infotainment system के साथ कैसे कनेक्ट करें या Car की स्क्रीन के साथ कैसे कनेक्ट करें। देखो बहुत ही इजी है, इजीली आप कनेक्ट कर लोगे अगर आपने वीडियो को स्किप नहीं करा है और स्टेप बाय स्टेप आपने फॉलो किया तो कुछ भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। फिर भी प्रॉब्लम होती है तो आप, आपको पता ही है प्ले स्टोर में जाना है, Android Auto को अनइंस्टॉल करना है, कनेक्ट करना है फोन को अपने स्क्रीन के साथ और फिर से अपडेट करना है। इजीली आपका जो AA mirror Plus का आइकन है वो आपके Android Auto में आ जाएगा। होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मैं आपके हर कमेंट पर रिप्लाई करता हूं। और यार एक चीज फिर से बोलूंगा, वीडियो बनाने में सच में बहुत मेहनत लगती है, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब करके जाइए।